छोटी छोटी बातें अगर हम इग्नोर करते हैं तो बड़ा स्वरूप ले लेते हैं। ये सिर्फ रिलेशन या बिजनेस में नहीं बल्कि किचन पे भी यही चीज़ लागू होती है। आज कुछ नए टिप्स जानेंगे जिससे आपका समय बचेगा, आपके पास टाइम रहेगा तो आपको जो पसंद है आप वो कर सकते हैं। चीज़ों को सही तरीके से यूज़ करें, चीज़ें अच्छी भी रहेगी, टिकी भी रहेगी और आपके पैसे भी बचेंगे और साथ ही में घर वेल ऑर्गेनाइज भी रहेगा। Hello friends and welcome back to my channel. चलिए कुछ नया सीखते हैं, Amazing Tips देख लेते हैं। इंडियन cooking में तड़का तो लगता ही है और जब भी हम cooking करते हैं तो टाइल्स किचन की सबसे ज़्यादा ख़राब हो जाती है। मैं क्या करती हूँ, समय बचाने के लिए जब मेरा रोटी बना के हो जाता है, गरम गरम गैस ही मैं पोंछ लेती हूँ। फ्रेंड्स ये आ, अगर आप बिगनर्स है तो बिल्कुल नहीं करिएगा, अदरवाइज़ आपको लग सकता है। बट मैं ऐसे करती हूँ क्योंकि क्या होता है, इससे टाइम बच जाता है, किचन जल्दी से क्लीन हो जाता है। ज़्यादा चीज़ें गिरी रहती है ना, मुझे अच्छा नहीं लगता। आप जितना मुझे जानते हो, मुझे साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर गंदगी मुझे दिख जाती है ना, मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। तो अब मेरा दाल वहाँ बन रहा है, बाकी सब मेरी रोटी बन गई है, चावल भी बन गया है। तो मैं क्या करती हूँ, किचन में पीछे एक बार वाइप मार दूंगी टाइल्स पे और उसके ऊपर सूखा कपड़ा भी लगा दूंगी। और दाल बन रही है तब तक मैं अपना चिमनी भी साफ़ कर लूँगी ताकि जो तड़का लगा है, जो भी ऑयल के छींटे उड़े हैं वो भी क्लीन हो जाए। उसके बाद सूखा कपड़ा आपको ज़रूर घुमाना है। इस तरीके से अगर आप ये हैबिट करेंगे ना तो आपका किचन हमेशा क्लीन रहेगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, टाइम बचेगा। बट हाँ, संभल के करिएगा। गरम गरम अगर आप गैस साफ कर रहे हैं तो अच्छा मोटा कपड़े से आप पकड़िए आपके स्टैंड को, बर्नर के स्टैंड को, और बाद में आप क्लीन कीजिए। तो देखिए यहाँ दाल बन रही है और मेरा किचन क्लीन हो चुका है। चलिए एक आपका काम आसान करने आई हूँ, वो है धनिया। अच्छा, अभी मुंबई में धनिया इतना मुझे बीस रुपए में मिला है। फ्रेंड्स आप बताइए आपके शहर में धनिया की प्राइस क्या चल रही है, ज़रूर फटाफट से कमेंट करिएगा। अच्छा, इसे अच्छी तरह से धो के मैंने सुखा लिया है। धनिया के लिए क्या टिप है, पहले भी बहुत शेयर की है मैंने कैसे इसे स्टोर करना है। आज आपका काम आसान, पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन तक आपको छुट्टी मिल जाएगी फ्रेंड्स धनिया चॉप करने से। तो मैं क्या करती हूँ, सैटरडे या संडे जब भी मैं वेजिटेबल्स लाती हूँ, अच्छी तरह से उसे धो के सुखा के मैं इसको चॉप कर लेती हूँ। एक ही बार आपको ये चॉप करना है फ्रेंड्स, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे इतने धनिया चॉप करने में, और बीस पच्चीस दिन ये धनिया चलेंगे और एकदम फ्रेश रहेंगे, बिल्कुल काले भी नहीं पड़ेंगे। ना ही हम न्यूज़पेपर ना ही टिश्यू पेपर कुछ यूज़ नहीं करने वाले हैं। इंडियन cooking में हम धनिया काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, चाहे वो सब्जी हो, दाल हो या कोई पराठे का स्टफिंग बना रहे हो। तो आप धनिया को इस तरह से चॉप करें। अब इसे स्टोर कैसे करें बिना टिश्यू पेपर बिना न्यूज़पेपर के, तो आप कांच की बोतल ले लें और कांच की बोतल सूखी होनी चाहिए। धनिया जो आपने काटा है वो भी सूखा होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। और काट के आप डायरेक्टली इसे कांच की बोतल में रखें और इसे फ्रिज में रखें।
20-25 दिन तक भी ये एकदम फ्रेश रहेगा। इससे आपका काम कैसे आसान होगा? एक ही बार आपने कर लिया, पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे ऐसे चॉप करने में। बट जब आप यूज़ करते हैं तब आप चॉपिंग बोर्ड निकालते हैं, आप नाइफ़ निकालते हैं या सीजर से कट करते हैं, वो भी वॉश करना होता है। और आप अगर आप धो के फिर उसको चॉप करते हैं तो आधा तो वो चॉपिंग बोर्ड पे ही चिपक जाता है। साथ ही में बर्तन भी काफ़ी हो जाते हैं, टाइम भी हमारा वेस्ट हो जाता है। उससे अच्छा एक बार आप पाँच मिनट ये कर ले और उसके बाद आप इसको फ्रिज में स्टोर करके रखिए, फिर जब चाहिए बस खोलिए और ऐड करिए आपकी रेसिपी में। अब आपको आलस नहीं आएगा कि मैं धनिया नहीं डालूंगी, जाने दो, अब इसको धोना पड़ेगा, करना पड़ेगा, है ना ये सही टिप। बहुत लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि आपका सिंक कौन सा है, एकदम अलग लग रहा है, एसएस का तो नहीं है। तो मैं बताना चाहती हूँ उन सभी लोगों को कि ये कॉट्स का सिंक है और इसका लिंक अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट करिए, मैं आपको दे दूँगी फ्रेंड्स। और ये जो सिंक है इसको मेंटेन कैसे करना है अगर आपके घर में भी है तो इसके लिए मैं ये टिप दूँगी फ्रेंड्स। और ये जो सिंक है मैंने जब मेरा कंस्ट्रक्शन चल रहा था तभी मैंने इसे लगवा लिया था। इसे मेंटेन करने के लिए मैं कोई बेकिंग सोडा वगैरह यूज़ नहीं करूँगी, मैं यूज़ करूँगी टूथ पाउडर, या आप टूथ पेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। टूथ पाउडर काफ़ी महीन होता है इसलिए मुझे पसंद है। टूथ पाउडर से एक तो बहुत अच्छी तरह से साफ़ होता है और जो सिंक में से बदबू आ रही है वो भी चली जाती है क्योंकि इसकी अपनी एक खुशबू होती है। इसके बाद फ्रेंड्स मैं इसमें डालूंगी नमक। नमक क्यों डालना है आपको? नमक एक स्क्रब का काम करता है, यानी कि अच्छी तरह से घिसाई करता है और स्क्रैचेस नहीं आने देता और साफ भी हो जाता है। साथ ही में मैं डालूंगी डिश वॉश लिक्विड और स्क्रबर से इसे एक बार फैला दूंगी, यानी पूरे पे अप्लाई करना है। फ्रेंड्स ये लाइट कलर का सिंक है तो इसे मेंटेन भी करना पड़ता है। चीज़ें दिखती तो अच्छी है बट मेंटेनेंस भी मांगती है फ्रेंड्स। तो मैं क्या करती हूँ, जब भी बर्तन धो के मेरा हो जाता है उसके बाद मैं ये एक बार दिन में एक बार कर लेती हूँ या दो दिन में एक बार आप कर ले, क्योंकि इंडियन कुकिंग में हल्दी वगैरह होते हैं तो उसके दाग लग जाते हैं। चलिए इसे अप्लाई करके आप 10 से 15 मिनट छोड़ दें और तब तक आप किचन वगैरह या दूसरा कुछ काम करना है वो कर ले और उसके बाद आप स्क्रबर से एक बार घिस ले। बस स्क्रबर से करना है आपको, कोई तार वार इस पर नहीं लगाना है फ्रेंड्स। और आ, देखेंगे आप कि इसमें से बदबू भी चली गई, अच्छी तरह से क्लीन भी हो गया और जो डर्ट है वो भी सब निकल गया। तो मैंने यहाँ अच्छी तरह से इसे घिस लिया है। एक और चीज़ कि सिंक के साइड्स में ना काफ़ी मैल फंस जाता है, फूड पार्टिकल्स भी अंदर फंस फंस जाते हैं, तो उसके लिए आप टूथब्रश रखें। जैसे मैंने पहले भी आपको कई बार बोला, टूथब्रश एक किचन में होना चाहिए फ्रेंड्स। और टूथब्रश से आप ये कॉर्नर्स को घिस लें। ये आप दो तीन दिन में एक बार ज़रूर करें, क्योंकि कॉर्नर्स पे आप देखेंगे, ये देखिए मैं अभी बता रही हूँ पानी डाल के, ये देखिए कितना मैल निकला, देखा ना, मैंने इसलिए स्लो मोशन में आपको बताया, अदरवाइज नॉर्मल में बताती तो शायद आपको नज़र नहीं आता। तो इस तरीके से ये जो कॉर्नर्स होते हैं ना, वहाँ काफ़ी मैल फंस जाता है, फूड पार्टिकल्स भी रह जाते हैं, फिर उसे ही खाने के लिए कॉकरोच वगैरह आते हैं। इसलिए इसे अच्छी तरह से साफ़ करना ज़रूरी है और अच्छी तरह से आप पानी से इसे रिंस कर ले और जो स्क्रबर आपने यूज़ किया उसे भी अच्छी तरह से वॉश कर ले। सिंक को साफ़ करने के लिए मैंने अलग स्क्रबर रखा है, बर्तन वाला स्क्रबर मैं यूज़ नहीं करती। तो देखा आपने कितनी अच्छी तरह से ये चमक गया है फ्रेंड्स। तो क्वार्ट्ज वाला अगर आपके पास भी सिंक है तो आप इसी तरह से उसे मेंटेन करें। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करिए। जब हम घर में चीज़ें बनाते हैं ना, अच्छी तो बनती हैं, साथ ही में पैसे भी बचते हैं। कैसे, चलिए देख लेते हैं। कोई भी एक चम्मच सेट कर लीजिए। मैंने यहाँ टेबल स्पून लिया है तो टू टेबल स्पून मैं साबुत धनिया ले लूँगी और टू टेबल स्पून ही मैं कच्चा जीरा ले लूँगी। घर में हम chaat masala बनाएंगे जो सभी चीज़ों में जान लाता है फ्रेंड्स, और मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, आगे बताऊँगी फ्रेंड्स। अब मैंने यहाँ एक वन टेबल स्पून ले लिया है सौंफ, यानी कि फेनल सीड्स, और एक छोटा चम्मच मैंने अजवाइन ले लिया है। 25 से 30 आप काली मिर्च ले लें और एक चौथाई चम्मच के करीब आप हींग ले लें। सारी चीज़ें आ गई हैं, थोड़ी और चीज़ें चाहिए वो बाद में बताऊंगी। चलिए सबसे पहले इसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं एक पैन पे। तो मैं यहाँ काली मिर्च और साबुत धनिया ऐड करूँगी सबसे पहले और इसको अच्छी तरह से हम रोस्ट करेंगे। अच्छा, मसाला जब भी आप रोस्ट करें ना, बिल्कुल गैस छोड़ के जाइएगा नहीं, थोड़े भी मसाले जल जाएंगे, उसका ऑयल ख़त्म हो जाएगा, उसकी खुशबू ख़त्म हो जाएगी और उसमें मज़ा नहीं आएगा, फिर वो जला हुआ टेस्ट आपको आएगा। इसलिए लो फ्लेम पे जब तक कि आपको खुशबू ना आने लगे तब तक ही आपको रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा इसको रोस्ट भी नहीं करना है। रोस्ट इसलिए करते हैं कि इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो सके, पीसने में आसानी हो सके और इसकी खुशबू और भी अच्छी तरह से आए, इसका ऑयल छूट सके। अब मैंने इसमें हींग डाल दिया है, सारी चीज़ें डाल के इसे रोस्ट कर लिया है। हींग आपको लास्ट में ही डालना है, अदरवाइज़ हींग जल जाएगी फ्रेंड्स। हींग डालने के बाद मैं 10 सेकेंड ही इसको रोस्ट करूंगी और एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। अब इस मिक्सचर को हम कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ही हम करेंगे, गरम गरम में पीसेंगे तो इसका ऑयल छूट जाएगा फ्रेंड्स, जो हमें नहीं चाहिए। मिक्सी जार में लेके आप इसे पल्स मोड पे पीसें ताकि इसका ऑयल ना छूटे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पीस लिया है। अब इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं, जैसे वन टेबलस्पून इसमें काला नमक डालूंगी क्योंकि चटपटा हम मसाला बनाने वाले हैं, और वन टेबलस्पून ही इसमें आमचूर पाउडर डालूंगी। आमचूर पाउडर कैसे घर पे बनाते हैं इसका भी वीडियो मेरे चैनल पे है, ज़रूर चेकआउट करिएगा। एक चम्मच मैंने इसमें सौंठ का पाउडर डाला है, ये सौंठ का पाउडर भी मैंने घर पे ही बनाया है फ्रेंड्स, इसका भी वीडियो मेरे चैनल पे है। इसके बाद इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे रंगत के लिए, छोटा चम्मच डाल रही हूँ और छोटा चम्मच मैं नॉर्मल नमक डाल रही हूँ। इसके बाद जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है आंवला पाउडर, वन टेबल स्पून डाल रही हूँ। अगर आपके पास आंवला पाउडर नहीं है तो आप आमचूर पाउडर को डबल कर दीजिए। बस इससे पीस लेंगे।
और ये देखिए, हमारा होम मेड chaat masala घर पे बन के रेडी है। फ्रेंड्स बिलीव मी 10 मिनट भी नहीं लगते इसे बनाने में, बस ठंडा होने में जितना टाइम लगता है उतना। सारे बेसिक इंग्रेडिएंट होते हैं जो हमारे इंडियन कुकिंग में काम आते हैं, हमारे घर पे होते ही है। सही रेशियो पता होता है तो सही मसाला भी बन जाता है। खुशबूदार और चटपटा ये chaat masala जो कोई भी रेसिपी पे आप स्प्रिंकल कर दे तो इस रेसिपी में जान आ जाएगी। इसे आप जब तक फिनिश ना हो तब तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। मार्केट में ये chaat masala इतना सा फ्रेंड्स 40 से 45 रुपए का आता है, बट उतने में यहाँ दुगने से तिगना बन गया है फ्रेंड्स chaat masala, जिसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं है और एकदम फ्रेश बना है। कैसी लगी ये टिप आपको ज़रूर कमेंट करें। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की अमेजिंग टिप, कुछ नया सीखा कि नहीं और कौन सी टिप आपको पसंद आई इसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो एक लाइक कर दीजिएगा, यूज़फुल लगा है तो शेयर करिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। Till then take care, bye bye.